जैसी कृष्णा ज्योतिश एक दिविय प्रकास चैनल में आप सबका स्वागत है दोस्तों ज्योतिश से जुड़ी रोचक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जनम कुण्डली के चतुर्थ भाव में राहू सुब है या अशुब यह जानना अतियावशक होता है जातक की कुंडली में राहू कब अशुब होता है तथा अशुब राहू के क्या परिणाम प्राप्त होते हैं आईए जानते हैं दोस्तों मेश, व्रशप, सीह, व्रश्चिक एवं मकर लगन वाले जातकों को चतुर्त भाव में बैठा राहू सदेव अशुब फल प्रदायन करता है अशुब होने की कारण जातक को माता के सुख में कमी तथा माता को सारी कष्ट देने वाला होता है कुणिली के चतुर्त भाव में यती राहू अशुब हो तो जातक, भुद्धिमान एवं मेहंती होते हुए भी हमेशा हर कार्य में विग्ण और संगर्ष का सामना करता है इस कारण से इस जातक का मन बड़ा ही अशांत और अशंतुस्ट रहता है चतुर्त भाव का अशुब राहू जातक को आर्थिक परिशानिया भी देता है साथ ही विवाहक और पारिवारिक सुखो में विलम की स्थती उत्पन करता है कुंडली के चतुर्त भाव में अशुब राहू होने के कारण जातक को मकान वो जायदाद संबंधी परिशानियों का भी सामना करना पड़ता है दोस्तों ऐसे जातक अपने जीवन में बहुत अधिक संघर्ष करते हैं अधिक मैनत करने के बाद भी इनको उचित फल की प्राप्ती नहीं हो पाती है जिस कारण से इनका जीवन अधिक संघर्ष पून रहता है अशुब राहू के कारण जातक की भाग्य उनती में बार बार अडचने आती है चतुर्थ भाव में यदि राहू अशुब हो तो जातक कई बार बीना सोचे समझे बोलने के कारण परेशानी में आ जाते हैं जिसके कारण परिवार जनों के बीच मतवेद हो जाता है ऐसे जातकों को घुसा बहुत अधिक आता है। दोस्तों अर्शुब राहु के कारण जातक के जीवन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। अगली जानकारी के लिए मेरे चैनल जोती शिक दिवी प्रकास को जरूब सब्सक्राइब करें। धन्यवाद जैशी किष्णा। चैनल जातक प्रत्सक्षाइब प्रभाव